नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र। JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with kumargajendra में भी आपका स्वागत है, जहाँ आप हमें सुन सकते हैं। दिल्ली के अंदर आने वाले तीन से चार महीनों के अंतराल पर चुनाव होने वाले हैं और चुनाव एक बार फिर से दिल्ली सरकार के होने वाले हैं। जी हां, वही दिल्ली सरकार जिसमें अरविंद केजरीवाल जैसे भ्रष्टाचारी इंसान का जन्म हुआ था, जो भ्रष्टाचारी आम आदमी का चेहरा लगाकर आया और उसने पूरी दिल्ली को लूटने में जो जल्दबाजी दिखाई, इतना लूटा कि आज दिल्ली हर स्तर पर करा रही है। दिल्ली के अंदर प्रदूषण ही प्रदूषण है, बीमारियाँ फैल रही हैं, अस्पतालों का बुरा हाल है, कॉलेजों का बुरा हाल है, सैलरियाँ मिल नहीं रही हैं लोगों को। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात यह है, अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के अधिकांश लोगों की जो जन भावनाएँ थी और जो आस्था से जुड़ा हुआ मुद्दा था, जी हां, हम बात कर रहे हैं यमुना सफाई की। यमुना सफाई के नाम पर अरविंद केजरीवाल ने 8,500 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की लूट की और लूट के बाद यमुना में एक तिनका भी सफाई नहीं की। और जब इस सफाई को लेकर दिल्ली के एलजी वीके सक्सेना ने बीड़ा उठाया और यमुना को साफ करना शुरू किया, तो यही अरविंद केजरीवाल सरकार हाईकोर्ट चली गई और वहाँ पर एलजी वीके सक्सेना के काम पर रोक लगवा दी गई। तो आखिर कसूर किसका? इसी बात को अब दिल्ली के अंदर मुख्य पार्टी बनी भारतीय जनता पार्टी भुनाने पर लगी और भुनाना भी चाहिए, क्योंकि विपक्ष का काम ही यह है, आप गलती करोगे तो विपक्ष पकड़ेगा, तो भाजपा पकड़ रही है। पूरा 10 साल अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के खजाने को कैसे लूटा जाए, दिल्ली के टैक्स पेयर के पैसे को कैसे लूटा जाए, सिर्फ इसमें गुजार दिए। और अब भारतीय जनता पार्टी उन फुटेज को दिखा दिखाकर जनता को लुभा रही है, जिन फुटेज में अरविंद केजरीवाल ने कहा था 2025 में मैं यमुना को टेम्स नदी बना दूँगा और यमुना के अंदर जाकर दिल्ली की जनता के साथ मैं खुद भी डुबकी लगाऊँगा। आज इसी बात को मद्देनजर रखते हुए भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली में प्रदेश अध्यक्ष विरेन्द्र सचदेवा आईटीओ पर यमुना किनारे पहुँच गए। यमुना किनारे जाकर उन्होंने सबसे पहले अरविंद केजरीवाल और आतिशी मार्लेना के लिए बड़े बड़े बहुत खूबसूरत दो सोफे लगवाए और उन सोफों पर एक पर arvindkejriwal का नाम लिखवाया, दूसरे पर आतिशी मार्लेना माननीय मुख्यमंत्री का नाम लिखवा दिया। अब आप समझिए, इसका मतलब यह था, आप इस बॉडी लैंग्वेज को पढ़ने की कोशिश कीजिए, इसका मतलब यह था कि जो आम आदमी बनकर आया था आज वो आलीशान सोफों पर बैठता है, आलीशान सोफों पर बैठता है। सोलह-सोलह लाख रुपए के सोफे जो अपने आप मूड के हिसाब से और जो व्यक्ति उस पर बैठा होता है उसके हिसाब से अपने आप को सोफा एडजस्ट करता है, बैठने वाला एडजस्ट नहीं करता अपने आप को, सोफा अपने आप एडजस्ट करता है। तो आज वही सोफे, लग्जरियस सोफे आज यमुना किनारे लगा दिए गए। यह आईटीओ के पास का वाक्य है। सुबह सुबह विरेन्द्र सचदेवा अपने दल बल के साथ यमुना किनारे पहुँचे और उन्होंने देखते देखते यमुना के अंदर डुबकी लगा दी। ये डुबकी उस, उस करतूत की डुबकी थी जो arvindkejriwal ने पिछले 10 सालों के अंदर दिल्ली को बद से बदतर बनाने में जो करतूत दिखाई है। आप ये समझिए, केजरीवाल ने दिल्ली के अंदर कोई काम नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार यही किया। इसके बावजूद अगर किसी ने काम करने की कोशिश की उसे काम करने नहीं दिया। यानी कि हम सीधे सीधे एलजी वीके सक्सेना को कह रहे हैं, देखिए चाहे सड़कों की लाइटों से जुड़ा हुआ मामला हो, अभी जो, आ, दिल्ली के अंदर जो खेल हुए थे उनके अंदर एलजी वीके सक्सेना ने लिया, आसीता को बना दिया, आसीता पार्क यमुना किनारे जो बनाया गया इसको बना दिया, बड़ी-बड़ी लाइटें ठीक करी, पार्कों को ठीक करवाया और यमुना सफाई करने के लिए भी, आ, एलजी वीके सक्सेना आगे आए थे और उन्होंने बहुत हद तक काम करना शुरू किया था। लेकिन यही केजरीवाल सरकार मुफ्त का पैसा मरोड़ कर, यानी कि दिल्ली के टैक्स पेयर का पैसा वकीलों पर लुटाकर कोर्ट चली गई और कोर्ट के अंदर केजरीवाल साहब ने रोक लगवा दी एलजी के इस काम पर। और आज हालत यह है कि यमुना झाग ही झाग दिखाई दे रहा है, गंद ही गंदगी ही गंदगी दिखाई दे रही है। यमुना को किसी भी स्तर पर साफ नहीं किया गया। 2025 आने वाला है और केजरीवाल तिहाड़ जेल से छूटकर अब आम आदमी बनने के एक और चेहरा अख्तियार करने की तरफ अग्रसर है। arvindkejriwal बराबर चेहरा बदलने की कोशिश कर रहे हैं। सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। शीश महल जिसमें वो रहते थे उसकी चाबी छीन ली थी स्पेशल सेक्रेटरी पीडब्ल्यूडी से। इसके बाद आतिशी मार्लेना के नाम करा दिया गया ताकि उसको कोई खोले ना। और तो और 12 से 13 लाख रुपए के जो कबोर्ड थे, टोटो, टोटो कंपनी के जो कबोर्ड थे, जो मूड के हिसाब से जो उस पर बैठा होता है उसकी सुविधा और मूड के हिसाब से अपने आप को टेम्परेचर से लेकर लाइटिंग तक, पानी के पानी के प्रेशर से लेके पानी के मतलब क्वालिटी तक सब कुछ एडजस्ट करती है, उस तक को उखाड़ कर अपने साथ ले। तो अरविंद केजरीवाल अब मुख्यमंत्री से चोर बन चुके हैं, चोर का ठप्पा उन पर लग चुका है। पहले टूटी चोर, फिर एसी चोर और अब टोटो चोर, टोटो टॉयलेट सीट चोर अब अरविंद केजरीवाल के नाम ये लिख गया है इतिहास में। जब भी कभी अरविंद केजरीवाल का नाम चलेगा तो जैसे अखिलेश यादव के साथ होता है तो ये जरूर कहा जाएगा वही टोटो टॉयलेट सीट चोर। तो आप ये समझिए कि यमुना, देखिए अभी दिवाली का मौका है, अगले हफ्ते दिवाली है दिल्ली के अंदर, और दिवाली के बाद छठ पर्व, छठ महापर्व शुरू हो जाता है। उत्तर प्रदेश का एक हिस्सा और बिहार का संपूर्ण हिस्सा ये बहुत बड़ा पर्व मनाता है और दिल्ली के अंदर बहुत ज्यादा तादाद में उत्तर बिहार और उत्तर प्रदेश के लोग दिल्ली के अंदर रहते हैं और वोटर हैं, चुनावों पे प्रभाव डालते हैं। अब स्थिति ये हो गई है कि आखिर वो अपनी आस्था के इस पर्व को मनाने जाएंगे कहां? यमुना तो बहुत मैली है, यमुना में तो कोई काम केजरीवाल ने किया नहीं, तो काम नहीं तो वोट नहीं। और ये केजरीवाल खुद समझ भी चुके हैं कि उनको इस बार कोई वोट नहीं दे रहा है। arvindkejriwal अपनी हर सभा में जाकर कह रहे हैं कि देखिए हार जाएंगे हम, BJP को मत दीजिएगा, क्योंकि BJP अगर हम हार गए, BJP जीत गई तो ये हमारे काम रोक दी, आपके काम रोक दी। तो आपके काम नहीं रोकेगी, इनके काम रुक जाएंगे, क्योंकि ये जो भ्रष्टाचारी जो आ गए थे, गलती से दिल्ली के लोगों की गलती से ये भ्रष्टाचारी जो घुस गए थे, इनको निकालकर बाहर फेंकना ही होगा। और ये ऐसे समय में होगा जब नवंबर में, 1 नवंबर को, जब 1 से 2 नवंबर में, 3 नवंबर तक, 4 या 5 नवंबर तक जब उत्तर, जब बिहार और उत्तर प्रदेश के लोग अपने आस्था के इस महापर्व पर डुबकी लगाने यमुना में जाएंगे तो उन्हें यमुना का जो हाल मिलेगा उसको देखकर लगता नहीं है इन्हें कोई 4 वोट भी डालेगा। यानी कि arvindkejriwal का जो हाल हरियाणा में हुआ है, 90 में से 89 सीटों पर जमानतें जब्त हुई हैं, दिल्ली के अंदर हो सकता है ऐसा उससे भी ज्यादा बुरा हाल हो जाए, क्योंकि केजरीवाल के ऊपर चोर का ठप्पा लग गया, केजरीवाल के ऊपर लुटेरे का ठप्पा लग गया, शराब के एक के साथ एक फ्री देकर कमीशन खोरी का ठप्पा लग गया, शीश महल में रहने का ठप्पा लग गया, शीश महल के अंदर टोटो टॉयलेट सीट लगाकर और फिर उसे चुरा ले जाने का ठप्पा लग गया, करोड़ों का माल चोरी, माल चोरी करके ले गया, शीश महल और बंगलों में रहने लगा ये आदमी। तो ये सारी जो चीजें हैं, दिल्ली का आम आदमी जो दिल्ली के अंदर वोटर है वो इस सबको नोटिस कर रहा है और अरविंद केजरीवाल को निकालकर बाहर फेंकने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। अब स्थिति यह है कि आज भारतीय जनता पार्टी ने इस पूरे मामले को भुनाया और हम आपको पहले ही यह बात बता चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी टोटो टॉयलेट सीट को चुनावों का मुद्दा बनाने जा रही है। हो सकता है बड़े-बड़े मॉडल्स आपको गाड़ी पर और होर्डिंग्स पर, ग्लो साइंस पर दिखाई देने लगे कि टोटो टॉयलेट सीट arvindkejriwal चुरा ले गए। ये बहुत बड़ा एजेंडा अब भारतीय जनता पार्टी चला रही है। उसी की कड़ी में आज भाजपा ने दिल्ली के आईटीओ के पुल के पास यमुना नदी में दो कुर्सियाँ रखकर यमुना के अंदर डुबकी लगाई और यमुना के पानी को, जल को हाथ में लेकर बताया कि जल में कितना कुछ गोलमाल हो चुका है। arvindkejriwal कोई काम नहीं किया, आतिशी मार्लेना सिर्फ और सिर्फ रोना, पानी पीना और झूठे मगरमच्छी आँसू बहाना सिर्फ यही कर रही हैं। इसके अलावा उनके पास कुछ नहीं है। भारत है वैसे भी वो खड़ाऊ रख के बैठी हैं। तो ये जो दिल्ली का हाल किया है और दिल्ली आज जो त्रस्त है, वो उसमें जितनी भी मुद्दे हैं उन सबको भारतीय जनता पार्टी लेकर अपने गुलदस्ते में सजाकर दिल्ली के घर घर तक पहुँची। हालाँकि पहुँचना कांग्रेस को भी चाहिए था, लेकिन कांग्रेस मृत प्राय हो चुकी है दिल्ली के अंदर। अभी राहुल गांधी को वायनाड में प्रियंका गांधी को चुनाव लड़वाकर वहाँ चुनाव तो पहले जीत चुकी हैं प्रियंका गांधी, क्योंकि ये तो देखिए नेतागिरी है, इसमें भाजपा ने बहुत कमजोर कैंडिडेट प्रियंका गांधी के सामने खड़ा किया है। तो चुनाव तो हालाँकि उनकी झोली में चला गया, लेकिन राहुल गांधी उससे पहले नींद से नहीं जागेंगे। और जब यहाँ पर सारी चीजें हो जाती है उसके बाद राहुल गांधी आते हैं, कांग्रेस को पीछे धकेल कर, दिल्ली प्रदेश कांग्रेस को पीछे धकेल कर फिर वो गले मिला, गले लगा लेंगे केजरीवाल को, उनमें बहुत सारे कीटाणु ट्रांसफर हो जाएँगे, फिर वो बात बात पे झूठ बोलेंगे, बात बात पे आप समझ ही रहे आगे क्या कुछ करते रहते हैं। लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि यमुना भी आज साफ नहीं हो पाई। हजारों करोड़ रुपए का घोटाला arvindkejriwal ने यमुना सफाई के नाम पर किया। 2025 में साफ करने का वादा किया था। कई क्लिप जो कई टीवी चैनलों को इंटरव्यू में उन्होंने कहा था या अपने भाषणों के दौरान भी कहा था, उन सबको भारतीय जनता पार्टी हर आदमी के मोबाइल तक भेजने के लिए लगातार जो IT cell है भारतीय जनता पार्टी का प्रयासरत है और होना भी चाहिए, क्योंकि इस तरीके के भ्रष्टाचारी और सिर्फ बातें करने वाले नेता दिल्ली को नहीं चाहिए। आज दिल्ली करीब 25 साल 30 साल पीछे चली गई है। दिल्ली के अंदर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं, कोई कोई काम नहीं हुआ है, कोई ईंट नहीं लगी, कोई एलिवेटेड रोड, कोई फ्लाईओवर, कोई सड़कें, सब टूटी पड़ी है, सब खस्ता हाल है। और सिर्फ और सिर्फ अगर अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी बड़ी बड़ी बातें पेड न्यूज अखबारों में छपवा कर केवल ये करती है, तो सिर्फ वो बताती है कि हम अब हम रोड ठीक कर देंगे, लेकिन रोड ठीक नहीं होते। हम लगातार आपके टच में, आपको मौके से जाकर हम ये वीडियो बनाकर भी बताते हैं कि देखिए यहाँ पर कितना प्रदूषण है। तो ये सारा मामला पूरी तरीके से हर मोर्चे पर केजरीवाल सरकार फेल हुई है और भारतीय जनता पार्टी लीड लेने के लिए उनके एक एक मुद्दों को लगातार उठा रही है। इसी कड़ी में आज यमुना के अंदर वीरेंद्र सचदेवा ने डुबकी लगाई और ये बता दिया कि अरविंद केजरीवाल यमुना साफ नहीं हुई, यानी कि अरविंद केजरीवाल मतलब आपकी आस्था, आपकी भावनाओं, आपके संसाधनों से खिलवाड़ और भ्रष्टाचार का जीता जागता उदाहरण है। बहरहाल अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें बहुत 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 ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।